हेलो विध्यार्थी मित्रो, वेलकम बैक, आज आपने बाद करेशू स्थिती उर्जा अने तेना सुत्रा नी तार्रावने विशे, तो अगावना टोपिक मा अपने गती उर्जा विशे माहीती मिरवी चुक्या था, एना सुत्रा विशे पर माहीती मिरवी चुक्या था, ब् अने गती उर्जा नो आपने सुट्र पन जोही गया था तो ये सुट्रसे तो इक्के एंदेकि गती उर्जा बराबर एक दुत्यां उंद M V square येटले के दल गुनिया वेग नो वर्ग बराबर हावे बात करी स्थिती उर्जा तो स्थिती उर्जा येटले के ना सब्दव पर्थी जयनो अर्श समझ ये तो जेते पदातना स्थान ना काराणे जे संगरा आते उर्जा होए अथो जे धारन धती उर्जा होए येने तो जो ये के स्थिती उर्जा नी व्याख्या सु धाए छे के कोई बल्ग शेत्रमा रहेली वस्तुना स्थान ना काराणे अथो येना बंधारन ना काराणे अथो येना आकारन ना काराणे जे उर्जा ग्रहान थाए छे अथो ये उर्जा येना अंदर धारन थाए छे ए उर्जा ने शुक्यामा आवसे स्तिती उर्जा तो तमें अहीं आगल ब्याक्या जोई सकोचो के कोई बल्ग शेत्रमा रहेली ओके अथवा तो तमें डायरेक्ट आ रितना पन लखी सकोचो के ज्यारे पदार्थ अथवा वस्तुना स्थार्ना कारणे, बंधारना कारणे अथ पत्वा तो एना आकार्ना कारणे धारन थती उर्जा ने शुक्यामा आवे छे, स्तिती उर्जा केवामा आवे छे, हवे आ कई रितना तो एक उदार्थ द्वारा समझी जेमके आपड़े अलग-अलग उन्चाहे थी एक पत्थर ने आपड़े जमीन उपर छोडी रहा छी जेमके मानलो के या गळा जमीन चे बराबर अने आपने एक पत्थर ने एक अलग-अलग उन्चाहे थी जेमके मानलो के एक पत्थर ने आउन्चाहे थी छोड़े चे बिजा पत्थर ने लेके पत्थर बधा के वाचे सर्खा चे समान दलना बराबर अपने एक पत्थर ने तीजा पत्थर ने C पोजीशन ती जेना काड़ने एसु कर से गुरुत्वा कर्षन बढ़नी असर हिटल ए निचेनी तरब गती करवाना छे बराबर हवे तमें समझी सको चो के आमाती कईो पत्थर ए सवती वधारे आ जमीनु पर खाडो कर से तो कईो पत्थर आव से के बई जे वधू उन्चाए सपाटी ती जे वधू उन्चाए जे पत्थर आसे एसु कर से सवती वधू अहिया जमीन मा खाडो बनाव से तो एक यो पत्थर थाई जासे आ सी सिती वालों पत्थर जी असे एसु कर से वधू खाडो बनाव से तो एनो मतलब सु दायो कि अईया अगर आपड़े आ पत्थर ने अलग-अलग स्थान उपर सपाटी ना आधारे राखी रहा छी है अने ट्यार बाद ते स्थान पर थी अने छोड़ा ये सु कर से ओर जारे जे रहे लिए थी तो एने एक स्थान ना अलग-अलग स्थान उपर आपड़े इने राखे लाच्षे तो वेस्थान कारन ने अनना कई उरज है? से स्थिती उर्जा ब्राबर तो ये स्थिती उर्जा ना कारण ए ज्यारे छोडवां मा आवे छे त्यारे गती उर्जा मा रुपान थाई जासे कैम कारण के आवे गती करवानू चालू कर देशे अन्य एक गती उर्जा बाद अहीं आगलेशु करेशे एक एनू कारिये के जारे आपने आ पत्थर ने एक अमुक उन्चाई आपने लई जाईये छिए सपाटी दिशु करिये छिए अमुक उन्चाई लई जाईये छिए तो आ आपना द्वारा कारिय थाई रही छे आपना द्वारा एक पत्थर उपर सु थाई रही छे कारिय थाई रही चे बराबर परन्तु आपने कारिय कई रिते करिये चिए तो आपने सु करिया चिए गुरुत्वा कर्षन बलनी विरुत दिशामा ए पत्थर ने उच्खी रहा चिए समदाई जी बोलें सु बोलें के गुरुत्वा कर्षन बलनी दिशा कई एसे सपाटी तरफ नी बराबर आपने सु करिये चिए एनी विरुत दिशामा ए पत्थर उपर कारिये करिये चिए बराबर तो आगुरुत्वा कर्षन बलनी असर विरुत आपने आ पत्थर उपर कारि असे तो बिजी कैने परंतु कई उर्जा स्थिती उर्जा बराबर अने ए स्थिती उर्जा ना कारणे जे सौथी वधू उन्चा ये पत्थर से ए सुकर से सौथी वधू खाडो बनावे छे बिजु एकुदा अंध्वार आपणे समझी जेमके एक रब्बनी रिंग छे और एक छेडे ती एक हात वडे पकड़ी राखे छे और बिजा हात वडे शुकरिये छे रब्बनी रिंग ने ख्या चिये छे एले के एना अंदर एक प्रकाननों खेचान आपणे उत्पन करिये छे हवे एक खेचान ना कारणे ज्यारे आपणे एने छोडवामा आवे छे त्यारे एसु करे छे तरतज सुथाईज दाये छे पोतानी मूर स्थिती मां आववानों प्रहेतन करे छे तो आयहां आगळा जे रब्बरनी जी सरचना आती अना कारणे ज्यारे आपने और आनी स्थिती बदली ये तले के एने सु करिये अपने एने ख्याची ओके और आने ख्याच वाला कारणे एने characteristic बदलाई तो हवे ए जे खेचान रूपी, आपने जे खेचान रूपी कारिय करियेना उपर ए कारियेना अंदर कया स्वरूपे संग्रपामें छे तो स्थिती उर्जाना स्वरूपे अने ए स्थिती उर्जा ज्यारे आपने छोडी दईये चीए त्यारे ए तरत ज ए खुबज श्पिर्थी ए पोतानी मूल स्थान अथवा तो मूल सरचना मा परिणा में चे अने आवी जे सरचनाना कारानी जे स्थिती उर्जा उद्भवती होए एने बिजा स्वरूपे क्या होए तो आपने स्थिती स्थाप किया स्थिती उर्जा पन कई सकीए छे कई स्थिती स्थापकी या स्थिती उड़ जा ब्राबर याद रहे तो राग जो बिजु तो बिजु एक पुन उदान लई सक्किये के बई जे चावी वाडा तमें रमकडा रम्या आसे ब्राबर के बई थोड़ी चावी फेर वो अने पच्छी अने आपड़े छोड़ी दई सपाटी पर तो इसु थाए यहनी जाते एक गती करवा लागे छे तो वे चावी वाडा जी रमकडा होए तो ए रमकडा मा अंदर एक स्प्रिंग आवे लिए जेमा आपड़े चावी भर ये त्यारे एना अंदर वोल चड़ता होए छे बड़ाबर अने ए वोल चड़वा जितला वधारे संख्या मा एना आटा बन से अत्वा तो आटा नी संख्या वज से एम पिली जे घाडी असे बड़ाबर रमकडानी जे एसु कर से सौती वधू अंतर काप से तो त्या अगल आपड़े एसु करी रहाची त्या स्प्रिंग नी जे स्थिती अती अंदर सु अ आवी आपड़े भरिये ची तो ये दर्म्यान जे स्प्रिंग नी स्थान अत्वा तो येनी स्थिती मा बडलावावे चे एकदम हावे टाइट बनी जासे बराबर तो जेना कारने जे आरे आपड़े छोड़िये ची तो ए पच्छी ए एना अंदर रहेली जे उर्जा अती क एक कारिये कया स्वरूपे करियो आपड़े चावी जे बरी एना कारने पिला वलनी संख्यामा सु थायो एना स्प्रिंग ना वलनी संख्यामा वदारो थायो तो ए आपड़े त्वारे एक कारिये थायो औने एक कारिये एनांदर कया स्वरूप मा संग्रहाई चे तो स्थित स्थिती उर्जा स्वरूप मा बराबर सरा तो अगर तमें स्थिती उर्जा नी भैख्यं मादार कारण बंद्धार ना आ कारान्य को एनांदर संग्र खाती है माँ उसे स्थिती उर्जा केंवा मां आवे लिए अने स्थिती उर्जा ने संकित मा आपड़े कैपिटल E स्मॉल P तरीके दर्शावी सकीए छे जैने इंगलिस मा पोटेंशियल एनर्जी क्यावाई छे पोटेंशियल नो अगर सु बतावे लोचे तमने P बतावे लोचे बराबर अने आपन उर्जा छे तो उर्जा ना तो कोईपन उर्जा होए बराबर तो उर्जा नो तो यसा एकमसु थाए तो जूल एपची जाए गती उर्जा होए किस्तिती उर्जा होए ओके तो अहिया अगर सामानी रिते उर्जा नो एकमसु थाई जाशे जूल थाई जाशे ओके हवे आपने वाद करिये बिजा मुद्धानी के ज्यारे कोई वस्तुने उंचे लई जाई ये तो तेथी उर्जामा साथी वधारो थाई छे ले जी अत्यारे में तमने आजे माहीती आपी अलग-अलग सीती दर्म्यान आपने जे पत्थार ने तो ए उंचाय मा वधारो थाई तो उंचाय मा वधारो थाई तो एना उर्जामा पन्सु थाई गयो वधारो जेमके आपने ए उर्जान ए पत्थर मा रहेली उर्जा विसे वाद करिये ए अने बिजी सी पत्थर मा रहेली उर्जा तो बन्ने माती कोना अंदर उर्जा वधा चाहे होवा ना कारणे, ए एना अंदर उलजापमकीवी संग्राहासे, वदू शंग्राहासे, बराबर, तो अवे आउक्यम थायू, तो एना पाच्छान नू कारण छे गुरुत्वा कर्षण बलनी हाजरी, बराबर कई तो ए जे गुरुत्वा कर्षण ना विरुत अपने कारिय करियू जैंके यहां अगर तमें एक उदारन अथवा तो एक आकरुती जोई सको छो के यहां एक वस्तु पदार्थ चे बराबर ए पदार्थ ने आपड़े ए चुन्चाय पर लई गया तो हवे ए चुन्चाय पर आपड़े लई गया तो ए दर में आपड़े करिया तो गुरुत्वा कर्षण बल जमीनी सपाटी तरफ लागे और आपड़े सु करियू गुरुत्वा कर्षण बलनी विरुत एन्ने एना उपर कारिय करियू बराबर ए पदार्थ ने आपने सु करिये पकड़ी ने एक अमुक चौका सुनचाए पर एने लाविये छिए अनो मटलब सपारधिती चौका सुनचाए अना कारण versão सब्सक्राण जय अपना द्वारा कारिय थय एक गुरुत्वा कर्षन विरुद कारिय थय गुरुत्वा कर्ष्ण बलनी विरुद्ध कार्या थायू अन्ये एक कार्ये एना अंद कया स्वरुपमा संगराये छे स्थिती उर्जा ना स्वरुपमा परन्तु आ गुरुत्वा कर्ष्ण बलनी विरुद्ध जे कार्ये कर्यू जेना कारणे आवी स्थिती उर्जा नेसु क आमां आवे छे गुरुत्विय स्थिति उर्जा ये शु कैईशू आपने गुरुत्विय स्थिति उर्जा तो तमें यहां गर जोई सको छो कि वस्तूने जमीन ती एछ makes you Mathle તેની ઉદા વધા રુધાય ચે કિં કારાણકે વસ્તુ ઉપર ળઈજા જવા ગુરૂતુ ઉપર વર્ય જવા तो आ माहिती ती एई आगल स्थिती उर्जा कोने केवाई अने गुरुत्वी स्थिती उर्जा कोने कैशु आपने हवे आपने जो ये गुरुत्वी स्थिती उर्जानू सुत्र ब्राबर तो अहीं अगल तमे जी अत्यार या अपने एक आकृती जोई गया था कि कोई पदार्थने, कोई जमीनी शपाटी थी एक पदार्थने केटले उन्चाहे H उन्चाहे जितली एने उच्यकवामा आवैचे केटी थसे M, G, H, हवे आखके रितना आवेचे A जोईए, तो यहां अगल आपणे शुत्र तारववू छे, ओके, तो हवे, जे आपणे यहां अगल जी पदार्थ विच्छारू थो, यहनु दल आपणे दारी लएए, स्मॉल M, केटलो दल तारी लएए, स्मॉल M, तो M दल वाली वस्तुने, जमिन नी, M दल वाली, M दल वाली वस्तुने, जमिन परती A चुन्चाई सुधी लए जवा, जरूरी लगुत्तम बल, केटलो अपणे आपणे, तो एना द्वारा जी जमिन उपर लागतू बल असे, एटले के, केटलो असे बल, एना वजन तो वजन नू आपणे जोई गया ता गुरुत्वा कर्ष्ण बल मा, के वजन W बलाबर, एनो सुत्रसुता है, M, G जेटलू, तो आपने यहागळ, N, O, J, दल चे, M, विचारेलू छे, अने एना अपणे गुरुत्वा कर्ष्ण बल, केटलो लाग से, G, जेटलू, बलाब स्थान पर थी, जे सपाटी पर एने आपने राखेल छे, एस सपाटी ना स्थान पर थी, सुधाई सकेचे, आपने एने उचकी सकीए, चीए, तो लगुत्तम बल केटलो, जेते पदार्ट पर लगाड़ू पड़े, एना वजन जेटलू, शुकरवा माटे, एने एस सपाट पर पर यहां तो सुचे, गुरुत्तम अकर्ष्ण बल नी विरुद आपने एज जेतलू स्थान आंतर करावियू, तो यहना पर करू पर तुकारिया यहां अगर सुधारी लिदूचे, डबल्यू बलाबर, तो डबल्यू बलाबर सुधाय, बल गुणिया स्थान आंतर, ब बल्यू शुत्रसु थाए, F is equal to M A, F is equal to M A, परन्तु अईयां अगर जे बल लागसे, किट्लू लागसे, तो पदाल्थना वजन जेतलू, जेना कारणे यहां F A, शु लखिशू, आपने M G, अवे आ G पन एक प्रकान नू प्रवेगत छे, बलाबर, से शुझे, जी एक प पन समझी सको, कि जे बल आपड़े लगाडवो पड़ियू, किट्लू लगाडवो पड़ियू, एना वजन जेतलू, तो यह वजन किट्लू होतो M G, तो यहां अगर F नी जग्या सु लेवामा आवियू, M G, अने एने स्थानांतर किट्लू करावियू आपने, तो H बड़ाबर, माटे S नी जग्या सु आवियू, H, बड़ाबर, तो हवे एने सुत्र, एटले कि एनू कारिय किट्लू केवासे, तो M G, H जेतलू, किट्लू थसे कारिय, एना पर आपड़े H उन्चाहिये लई गया, तो एना माटे किट्लू कारिय करियू, तो W बड़ाबर M G, H जेतलू, बड़ाबर, प्रनतु, आ कारिय, एक कयु हतु, गुरुत्विय स्थिती उर्जानू, आ वस्तुब करेलू कारिय कया स्वरुपमा, एना दर संग्र हासे, तो गुरुत्विय स्थिती उर्जा स्वरुपमा, बड़ाबर, तो माटे हेनू सुत्रशू बनी जस E P, E P कोना माठे, स्थिती उर्जा माठे, बराबर तो E P बराबर M G H, सुधसे E P बराबर M G H, तो आ आती सुत्रनी तारवनी, ओके, हवे आपणी जोईए एक उदाहरन, जेमा, तमारे यहां बतावानू छे के, बे तमने पदार्थ हो आप है, और M एक टोकस H उन्चाई पर M लई जाआ मावे, परन्तु E P पदार्थ ने जे पदार्थ चे, और H उन्चाई लई जाआ माटे, एक कहीं के तमे प्रथम फीगर इतले के, आ फीगर माँ जोई सको छो अने बिजो पदार्थ नो जे पदार्थ नो जे पदार्थ टू छे, बराबर E परन्त अमे जोई सको के, पदार्थ ने पहला सिधो उचकवा मावे, पच्छी यहने, थोडो साइडवा, खसेडवा मावे, M करी ने जुकरवा मावे, एक H उन्चाई पर लई जावा मावे, अने आजे प्रथम जे पद चेमा सिधिस जीदो यहने उचकी ने H उन्चाई पर लई जावा मावे, छे, तो अब ए दर्म्यान, ए दर्म्यान जे, आपने बतावानू छे के, कोना अंदर स्थिती उर्जा सुथी वद्दू, हसे अथवा तो, सु बन्ने मा स्थिती उर्ज समान रह से, तो जवाब सु आउसे, तो एनो आपने सुत्र प्रमाणे पर तमें समझी सको, के MGH, एटले के H उन्चाई बतावे, बराबर, हवे तमें आप बन्ने पदार्थोमा जोई सको, के बन्ने नी उन्चाई तो के भी छे, सरकी छे, तो पच्छी ए तमें कया मार्ग अलग-अलग मार्गूपर ती लई जैने, ह एच उन्चाई राखो छो, तो ए एना साथे निस्वत राखतू न थी, एटले के एना साथे ए जरूरी न थी, ओके, अने, तो अहिए अगर फक्त ने फक्त ह एच उन्चाई बन्ने नी उन्चाई तो किटली छे, ह एच छे, किवी संग्रासे स्थी उर्जा बन्ने मा समान, ब्राबर, तो तम्हें जोई सको के जो वस्तु एथी बी सुदी लई जा, आक्रती मा बतावे अनुसार बे मार्गों लई जैए, तो प्रुथ्वी ना सिरूलम उन्चाई बन्ने मार्ग माटे समान होवा थी, कार्य पन समान थाए छे, अने तेथी स्थिती उर्जा बन्न कीवी थसे, समान थसे, ब्राबर, तो एना पत उपर ए आधार राकतू, ना ती जो उन्चाई बन्ने ने कीवी होई, समान होई, त्यारे, ब्राबर, कार्य के आपड़े पछी एटलूच कारिये करू पड़े छे, अने एक कार ये पछी इस्थिती उर्जा मा रूपा अंतरन थसे, ठीक छे, हवे आपड़े बात करिये, तो सु उर्जा ना जुदा जुदा रूप एक बिजा मा आंतर रूपा अंतरन ये चे, एनो मटलब M के जिए आपनी आजुबाजु रहे ली जिए उर्जा हो छे, सु ए उर्जा उने एक मा थी बिजा मा रूपा अंतरन करी सक्किये चे, तो हाँ करी सक्किये चे, जुदा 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 जी उर्जा ना स्वरुपो छे, एने एक मा थी एक उर्जा मा थी बिजी उर्जा मा रूपा अंतरन करी सक्किये चे, जैंके एक उदारन लईए, मैं तमने आगल पन गिदुदू के जे सोलार प्लेटो होए बराबर सोलार पैनलो बराबर तो ए प्लेटो द्वारा अपने सु करिये चे विद्धु तुर्जामा रुपान तरण करिये चे तो ए सो रुर्जा जे आवे चे एनु सामा रुपान तरण करिये आपे चे विद्धु तुर्जाम पच्छी एने साथे-साथे तमें, जयांके हीटर्च आखें तोओ ए इलेक्ट्रीक हीटर्च ज़े बलाबर तो ए हीटर्च माह आपने एने पानी गरम करवा तो ए जियारे अपने विद्धूतूर्जा अनांदर्थी पसार करिये छे तो ए हीटर सु थाये चे गरम थाये चे तो ए गरम थाये अन्दो मतला बेनांद कई उर्जा आवे रुपान तरन पामे चे तो उष्मा उर्जा एडले के आपने विद्धुद उर्जा नू सामा रुपान तरन करी उष्मा उर्जा मा ए जितना जे बल्ब आवे चे जे आले जुदी-जुदी ऊर्जाना स्वरूपो ने एक माती विजा मा रुपान्तरन करी सकिए चीए ऊके तो अही आग युदी ते चीछे के जुदा-जुदा जई स्वरूप को शेक कया कया तो गती उर्जा, स्थिती उर्जा, बराबर उस्मी उर्जा, विद्धोत उर्जा, प्रकास उर्जा, रासाइनिक उर्जा वे रासाईनी गुर्जा करी रितना जमके आपड़े प्रकास संसलिसन नी वाद करी वनस्पती माँ प्रनस्पती प्रकास संसलिसन नी क्रिया दर्म्यां पोता नो खोराक बनावे तो फे अ दर्म्यान जे करशी है तो जे क्लोरोफिल क्लोरोफिल करेचे कहे जे दिवस दर्म्यान जे सूरिया प्रकासे लleader है सूरिय प्रकासे लगे तो आम विवित उर्जाओं ने आपने एकमा थी बिजामा रुपांतरां करी सक्ये चीए तो आप बदीज उर्जाओं एक बिजामा रुपांतरां पामे चे जैमके गती उर्जानों स्तिती उर्जामा जेमके आपने कोई गाडी छे गती माँ चे आने जारे आपने ब्रेक लगावी सु तो ये सु थाई जासे स्थिती उर्जा माँ आवी जासे बराबर अत्वा गती उर्जा ने उश्मा उर्जा माँ लावी सकीए चीए चेम के आपने बनने हाथ एक बिजाने जोर्ती गसी है तो ये गती उर्जा बनने हाथ ने शुकरावी चे गती करावी चे तो ए दर्मेया नेनांद सु उत्पन दसे उश्मा उत्पन थाये चे पचीतेम स्थिती उर्जानु गती उर्जामा, विद्धुत उर्जानु उष्मा उर्जा, प्रकास उर्जा, प्रकास उर्जानु विद्धुत उर्जामा पन आपने रुपांतरन करी सकीए ची तो आम अलग अलग उर्जाना स्वरुकोंने आपने एक बीजामा रुपान्तरन करी सकी ची तो तमें आ उदार द्वारापन लखी सको चो उर्जा सरक्ष्या नियाम व्यक्ष्या आपई चे यांतरीक उर्जा करती और हो सकीाथ जे स्थिती उर्जा और गती उर्जा ना सर्वाला ना मुल्य ने शुक्यामा आवशे यांत्री खुर्जा तरीके उलखवामा आवे छे यांत्री गूर्जा कोनी केवामा आवे तो जे गत्ती उर्जा आने स्थित्ती उर्जा ना सर्वाला ने सु केवामा आवे छे जेते पदार्थ ने यांत्री गूर्जा आत्वा तो खूल उर्जा केवामा आवे छे हावे बात करिए उर्जा सरक्षन ना नियम नी तो उर्जा सरक्षन नो नियम सु क्या छे के जे पन उर्जाओ आपने आजुबाजु रहे ली छे ए उर्जाओ ने सु करी सक्या आपने एक उर्जामा थी बीजी उर्जामा एने रुपान तरण करी सक्ये छी परंतु आपने ना तो कोई उर्जाने नास करी सकिये छिए ना तो एने सर्जन करी सकिये छिए सुछे उर्जा सरक्षनों नियम के उर्जाने फक्त एक स्वरुपमा थी बीजा स्वरुपमा रुपांतरी थाई सके छे परंतु तेनों सर्जन और विनास करी सकता नथी और रुपांतरन पहला नी जे उर्जा होई ए और रुपांतरन बाद नी जे उर्जा होई ए बन्नेस वह चे अचल जर्वाय रहे एटले के अमनी आंत्रीक उर्जा अचल जर्वाय रहती होई तो आवा आस वाक्य जे चे स्वाना माटे अतु उर्जा सरक्षन ना नियम माटे के जे फरीदी रिपीट करूँचू त्यांती सांबल जो के उर्जा फक्त एक स्वारुप माथी बिजा स्वारुप मार रुपांतरी थाई सके छे परन्तु तेनी उत्पती के विना सक्य नती अने रुपान्तरन पहला अने रुपान्तरन बाद कुल उर्जा हम्मेशा केवी रहे चे अचल रहे चे तो आनेसु के आमा आवे चे उर्जा सरक्षन नियम आनेसु कैसु आपने उर्जा सरक्षन नियम बराबर जे तमें इया अगर पन जोई सको छो के सव प्रतम तमने एम गिदुझे के उर्जा रुपान्तरन नी अवस्थामा मालो की कोई पदार छे ए स्थिती उर्जा माथी गत्ती उर्जामा रुपान्तरन थाई रहे चे अचल रहे चे अने आ निया मनुसार उर्जा फक्त एक स्वरुक माती विजा स्वरुक मा रुपान्तरन थाई सके चे परन्तु एनी उत्पती के विनास थाई सकतो न थी अने ए लख्या बाल आपन लखू जरूर फरजिया चे के रुपान्तरन पहला आने रुपान्तरन बा प्रार्म्यान प्रार्म्पा एनी स्थिती उर्जाजी असे कितली असे वदू असे मालोकी कोई एक आपड़े पदार्थ विचारी लई आपणि आ सपार्टी चे सपार्टी पर्थी है अपने एक पदार्थने मुक्त पतन करावा है इतले कि त्या थी चोड़ी द्यावा माँ पराबर સเรา પ્રતમ જે આપણી હાથમાં પકડેલો સે પથઽ્ર ને અથવા પધાર્ધને ત sabia अदर मेंना एक्य अवस्तामा स्थीर स् थीति में माटे दर मेंन एनंधर जेट्टीज। हो जाया है कितल आशे स votre you the lowest अन्य स्थिति उय्जा असे शो जाया है ये स्थीर श्वरुपमा लखो चे एच ओके तब ए दर्मेया नेनी कूल उर्जा अपने धारी लई ए लई ए कूल उर्जा एटले बिजू कई नहीं परांतु सुचे यांतरीक उर्जा कई उर्जा एक चे यांतरीक उर्जा तो ए दर्मेया नहांदर E P is equal to MGH चे अन्ने के एकले के के ए आपने लई सके ची बराबर तो केई एक ले के कई उर्जा थाई छशेऊ MGH जेकली ब्राबर अने जारे ए वस्तु निचे परती होये छे त्यारे तेनी स्थिती उर्जा ए समारूपांतर अन्ताशे गती उर्जामा मालनों कि हवे अपने शु करिए पत्थर ने छोड़ी दिदो तो अवे पत्थर ने छोड़ी देता अवे निचे नी तरफ कुरुत्वा कर्शनी हाजिना कारणे निचे नी तरफ आवसे तो अवे ए दर्म्यान एनी स्थिती उर्जा समारूपांतर अन्ताशे तो गती उर्जामा समारूपांतर अन्ताशे गती उर्जामा ए जे ओज ये ज्यारे सपाटी पर अथडाए चे ए दर्म्यान एनी जे स्थिति उण्जा आसे जीरो थई जशे बराबर ज्यारे अथड़ाय छे दर्म्यान और अन्ने यह गती ऊर्जा आशे कि जाशे मेक्जिमम एटले के साउथी वदू गती ऊर्जा इना अधर आवी जशे केम कारांके स्थिती ऊर्जा दिमें दिमें सामाद रुपांतरन थवाल आगे छे तो गती ऊ कारणे तमें यहां गर्जोई सको के ज्यारे वस्तुने जमिन नी नजीक पोचे त्यारे वस्तुनों अंतिम वेग महत्तम बने छे अने महत्तम वेग आपने कई रितना बतावे छिये स्माल वी थी तो ए inf widen आने स्थिती मा कूल ऊरुजदा कितली देसे तो e बराबर e p प्लस k बराबर यहां स्थिती ऊरुजदा प्लस घती ऊरुजदा तो जायरे ए अत्धंगे जमिनई सपबसे पाटी पर ए वकते कितली आपने जाई जासे 0 यह वक्ते के विए के लिए धाई जैसे 0 अने एनि कई उर्जा सवोथी वधारे बनी जैए यह से तो यांत्री गती उर्जा अनि गती उर्जा आपने सुत्रस्वारूपे कई रिदना लखी सकी है तो 1 दुत्याउंस mv square तो यहनी महत्तम उर्जा ए दर्म्यां किटली अशे स्थिती मा तो गति उर्जा इतली जे किटली अशे e बराबर इतले के यांत्रिक उर्जा e बराबर 1.5 mv square ओके आम गति उर्जा महत्तम होई त्यारे एक सू होई ची स्थिती उर्जा लगुत्तम बने छे अने गती उर्जा लगुतम होई एधर में स्थिति उर्जा केवी बनती होईचे महत्तम बनती होई चे अने आपर्थी आपड़े कई सकियेची कि वस्तुना मुक्त पतन दर्म्यान कोई बिंदू पासे स्थिती उर्जामा जेटलो गटालो थाए एटलो एनी गत्ती उर्जामा सु थसे वदारो थसे बलाबर और ने आज एसु बतावेचे उर्जा सरक्षन नो नियम अहिया अगल आपड़े समझी सकीए चिये आ प्रवुति पर्थी बलाबर ने अहिया अगल जे गर्षन बला प खर्चाई सके चे तो आम आहिती ती यह अगल उर्जा सरक्षन ना नियम नी अने ना उदारान माटे यांत्री उर्जानी वेक्ष्यासु थसे तो वस्तुनी गत्ती उर्जानी स्तिती उर्जाना सर्वाराने चे आम आवे चे यांत्री उर्जा के वामा आवसे ओके ठेंक् झाल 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 झाल